Hello friends, W S cube tech के चैनल पे मैं सुरेंद्र आपका एक बार फिर से वेलकम करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करने वाले हैं कि Microsoft Word के अंदर हम लोग अपने हर पेज के अंदर कैसे अपने नंबर्स यानी कि जो पेज नंबर है उनको हम लोग यहाँ इंसर्ट कर सकते हैं। आप लोग देखते हैं दोस्तों, जो आप बुक्स देखते हैं उस बुक्स के अंदर हर पेज के ऊपर एक नंबर लिखा होता है, जैसे पेज नंबर 54, 56, 55, जो कुछ भी नंबर आप देखें वो सब कुछ वहां आपको लिखा हुआ दिखता है। तो यही सारे काम दोस्तों हम लोग अपने Microsoft Word में नोट्स बनाते टाइम कैसे कर सकते हैं। तो इसके लिए दोस्तों मैं यहाँ पर जो है वो ब्लैंक पेज एक ओपन करता हूँ, ब्लैंक डॉक्यूमेंट ओपन करता हूँ। दोस्तों यहाँ पर मैं कुछ कंटेंट लिख देता हूँ, जैसे equals to R A N D लिख देता हूँ, जिससे कि मेरे पास कुछ सैंपल कंटेंट आ जाएगा। और उसके बाद दोस्तों मैं कंट्रोल ए करके इसको कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, और कॉपी करने के बाद दोस्तों कंट्रोल वी के थ्रू मैं इसको बार बार पेस्ट करता जा रहा हूँ। ठीक है, तो मैं बार बार दोस्तों कंट्रोल वी करता जा रहा हूँ, जिससे कि मेरे पास ये बहुत सारे पेजेस बन जाएंगे। ठीक है, तो मैंने यहाँ पर जो है वो टोटल पेज जो है वो एट बना लिए, आप देख सकते हैं। दोस्तों मैं चाहता हूँ यहाँ पर कि इस पेज के ऊपर की तरफ या पेज के नीचे की तरफ और ऊपर भी है तो दोस्तों लेफ्ट में, राइट में या सेंटर में एक पेज नंबर इंसर्ट करना चाहता हूँ। तो इसके लिए मुझे क्या करना पड़ेगा दोस्तों, इसके लिए मैं जाऊंगा इंसर्ट टैब के अंदर और यहाँ पर हम लोग देखेंगे अपने पास जो ऑप्शन आएगा हेडर एंड फुटर। इसमें अपने पास आएगा दोस्तों पेज नंबर। पेज नंबर में आप देखिए पेज टॉप ऑफ पेज लेना चाह रहे हैं। टॉप ऑफ पेज मतलब आपके पास हेडर हो जाएगा, और ऐसे बॉटम ऑफ पेज अगर आप करेंगे तो दोस्तों ये आपके पास फुटर में आ जाएगा। हेडर एंड फुटर मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूं। इसके अलावा दोस्तों पेज मार्जिन में अगर आप लेना चाह रहे हैं, मतलब ऐसा एरिया जहां पर आपका कंटेंट नहीं आएगा, जैसे इधर देख सकते हैं दोस्तों ये वाला जो एरिया है, इसमें अगर आप लेना चाह रहे हैं तो आप ले सकते हैं। ठीक है, तो इसमें भी कहाँ लेना है आपको, लेफ्ट में लेना है, राइट में लेना है, वर्टिकल लेफ्ट में लेना है, वर्टिकल राइट में लेना है, कहाँ आप लेना चाह रहे हैं। अगर आपको लगता है पेज का कोई पर्टिकुलर फॉर्मेट आपको रखना है, जैसे कि आपको लगता है कि मुझे वन टू थ्री नहीं लेकर के कुछ और लेना है, जैसे ए बी सी लेना है या ऐसे ही कुछ और भी फॉर्मेट जो आप देख रहे हैं वो अगर आप लेना चाहें तो आप उसको भी सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको लगता है, जैसे मैं वन टू थ्री ले लेता हूँ, इसके बाद भी आपको लगता है कि मेरा जो पेज नंबर है वो वन से शुरू नहीं करके फाइव से शुरू करवाना है, तो दोस्तों वो आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं, जो भी आप लिखेंगे वो वहां से स्टार्ट हो जाएगा। ठीक है, तो आप यहाँ से कहाँ से शुरू करना चाह रहे हैं, बाय डिफॉल्ट वो वन ही रहेगा और वन से फिर आगे स्टार्ट करेगा। आई होप क्लियर हो गया होगा आपको। ठीक है, इसी टाइप से आप यहाँ पर ओके बटन पे क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर हम लोग वापस चलते हैं क्योंकि मैं आपको यहाँ पर वही सारी चीजें दिखा रहा हूँ। तो दोस्तों पेज नंबर में आप जाएंगे, आपको टॉप पे चाहिए टॉप पे जा सकते हैं। टॉप में आपके पास लेफ्ट में, राइट में, सेंटर में आपको कहाँ लेना है आप ले सकते हैं। इसके अलावा भी यहाँ आपको ऑप्शंस मिल जाएंगे। अगर आप नीचे करके देखेंगे तो दोस्तों बहुत सारे ऑप्शंस हैं, आप जो भी पसंद करें, जो भी आपको डिजाइन लग जाए आप वो चूज कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं यहाँ पर जो है वो इसी को ले लेता हूँ। एक सर्कल बना होगा और उसके अंदर पेज नंबर लिखा होगा, तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा पेज नंबर एट। ऊपर जाके देखेंगे दोस्तों तो आपके पास ही हो जाएगा पेज नंबर सेवन। ऐसे ही अगर आप ऊपर जाके देखेंगे पेज नंबर सिक्स, तो आप यहाँ पर जो है वो पेज नंबर इंसर्ट कर सकते हैं। कहाँ पे आपको लगता है दोस्तों इसको इस कॉर्नर में लेना है, उस कॉर्नर में लेना है, जहां कहीं पर भी क्या करना होगा, इंसर्ट में जाना है, ठीक है, उसके बाद पेज नंबर पे जाना है, टॉप पे बॉटम में जहां आपको चाहिए आप वो चूज कर सकते हैं। लोकेशन आप यहाँ से बता सकते हैं, जैसे आपको सही लग जाए दोस्तों मैं यहाँ पर ये चूज कर लेता हूँ। तो देखेंगे पेज नंबर आपको इस जगह पे दिखाई दी जाएगा। ठीक है, तो header and footer I hope आपको क्लियर है। दोस्तों कई बार ये जो हेडर एंड फुटर का मार्जिन होता है, ये जो स्पेस होता है, उसको भी आपको चेंज करना पड़ता है। तो इसके लिए आप देख सकते हैं जो आपने हेडर एंड फुटर को सेलेक्ट कर रखा है तो यहाँ आपको दिखाई दे रहा होगा हेडर एंड फुटर, और यहाँ पर हम लोग देख सकते हैं हेडर के लिए यानी कि टॉप में आपको कितना स्पेस चाहिए, फुटर के लिए कितना स्पेस चाहिए। ठीक है, यहाँ पर आपको कुछ और ऑप्शंस भी दिखाई देंगे, जैसे कि डिफरेंट फर्स्ट पेज, ठीक है, different odd and even page, show document text, ये सारी चीजें भी आप यहाँ देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पर दोस्तों इसको कर देता हूँ क्लोज, जिससे कि हम लोग वापस अपने डॉक्यूमेंट में आ चुके हैं और पेज नंबर भी इसमें इंसर्ट हो चुका है। तो पेज नंबर कैसे इंसर्ट करते हैं दोस्तों, बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, समझ में आया होगा आपको कि कैसे हम लोग अपने microsoft word के अंदर पेज नंबर को इंसर्ट कर सकते हैं। तो आज दोस्तों इस वीडियो में हम लोग इतना ही देखते हैं, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में कुछ और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। Thank you.